दोस्तों Realme ने Realme के कुछ और फ़ोन्स के लिए मई के update रोल आउट कर दिए हैं। इसमें सिक्योरिटी पैच के साथ साथ android 12 की ओपन बीटा update भी शामिल है। तो कौन से फ़ोन्स के लिए क्या कुछ update आया है आज के इस वीडियो में जानेंगे, तो वीडियो को ध्यान से पूरा जरूर देखिएगा। सबसे पहले आपको बता दें कि फ़ोन कौन कौन से हैं जिसमें update आई है एक ही साथ। तो Realme 9 में आ चुकी है नई update, C twenty five S में आई है, realme XT में आई है, realme 5 Pro में आई है, Realme X7 Max, Realme GT Neo 3, Realme X7, X7 Pro यानी X7 series के सारे फ़ोन्स में, Realme C25s, Realme Narzo 30A और Realme GT Master Edition। जी हाँ दोस्तों, इतने फ़ोन्स के लिए update आ चुकी है एक बार फिर से। तो चलिए एक एक करके सारे फ़ोन्स के update की डिटेल्स को देख लेते हैं। Realme 9 की बात करेंगे सबसे पहले तो Realme 9 में ये दूसरी update होगी, update वर्जन ए टेन होगी। जहां पर चेंजलॉग की बात मैं करूं तो यहां पर जो है सिस्टम के परफॉर्मेंस को इम्प्रूव किया गया है और कैमरा में जो है कुछ और भी ऑप्टिमाइजेशन किया गया है, जैसे कैमरा के शार्पनेस को यहां पर ऑप्टिमाइज़ किया गया है कैमरा प्रीव्यू के अंदर, और साथ ही साथ पोर्ट्रेट फेस क्लैरिटी को यहाँ पर इम्प्रूव किया गया है डार्क इन्वायरमेंट में, और यहाँ पर शेकिंग और फोकसिंग इशूज़ जो भी थे उसको फिक्स कर दिया है, और पिक्चर के क्लैरिटी को रियर कैमरा में, रियर लेंस में और वाइड एंगल कैमराज में यहाँ पर जो है इम्प्रूव किया गया है। तो खासकर यहाँ पर कैमरा का update है Realme 9 के लिए। वहीं पे बात करते हैं अगले डिवाइस Realme C25s की। तो C25 में android 12 की ओपन बीटा एप्लीकेशन फॉर्म आई है। आप अगर C25s के यूज़र हैं तो अभी जाके अप्लाई कर सकते हैं, चूँकि एप्लीकेशन फॉर्म अभी भी ओपन है। वहीं पे अगले डिवाइस realme XT की बात करूँ तो realme XT में android 12 based update आई है F06, जिसमें सिस्टम के परफॉर्मेंस को इम्प्रूव किया गया है। बाकी चेंजेज यहाँ पर नहीं दिए गए हैं। तो अगर F06 आपको मिलती है realme XT में तो परफॉर्मेंस कैसा है बताइएगा कमेंट सेक्शन में। वहीं पे realme 5 Pro की बात करें तो काफ़ी लंबे समय के इंतजार के बाद इस डिवाइस में भी आ चुकी है F06 की update, और इसमें भी वही कहानी है, यानी कि सिस्टम के परफॉर्मेंस को इम्प्रूव किया गया है और डिवाइस को और भी स्टेबल किया गया है। realme XT और 5 Pro में सेम update सेम वर्जन के साथ आई है, साइज भी आपको सेम देखने को मिलेंगे। X7 series की मैं बात कर लेता हूं तो सबसे पहले realme X7 Max की बात करेंगे तो C10 update version आई है। यहाँ पर ज़्यादा चेंजेस किए गए हैं, यानी कि एक तरफ तो सिस्टम के परफॉर्मेंस और डिवाइस के स्टेबिलिटी को इम्प्रूव किया ही गया है और साथ ही साथ चार्जिंग स्टेटस को भी यहाँ पर रीडिजाइन किया गया है, बैटरी सेटिंग्स पेज को भी ऑप्टिमाइज़ किया गया है और लॉक स्क्रीन पर भी बैटरी जो है अब आपका पहले से यहाँ पर उसके विजुअल जो है उसके डिज़ाइन को थोड़ा सा चेंज किया गया है और फिंगरप्रिंट रिकॉग्निशन के जो एक्यूरेसी होती है उसको इम्प्रूव किया गया है, मतलब पहले से फास्ट जो है फिंगरप्रिंट जो है आपका रीड कर लेगा। ओमोजी को यहाँ पर डार्क मोड में भी सपोर्ट दिया गया है, अब ओमोजी आप डार्क मोड में भी यूज़ कर सकते हैं। और 5G signal के स्ट्रेंथ को यहाँ पर ऑप्टिमाइज़ किया गया। अब 5G signal आती कहाँ पे है ये तो मुझे नहीं मालूम, लेकिन यहाँ पर जो है ये चेंजेस किए गए हैं इस वाले update में। वहीं पे बढ़ते हैं अगले डिवाइस की तरफ, तो हमारा अगला डिवाइस जो है वो realme X7 series का ही है, यानी कि X7 5G।
X seven five G में जो update देखने को मिली है वो सी एलेवन होगी और यहाँ पर अप्रैल के सिक्योरिटी पैच दिए गए हैं। दोनों महीने के तो नहीं आई है, मई के आने थे, तो अप्रैल के सिक्योरिटी पैच आई है और यहाँ पर परफॉर्मेंस इंप्रूव किया गया है। बस डेस्कटॉप पे कुछ आइकॉन्स वाले इशू को यहाँ पर फिक्स कर दिया है, बाकी कुछ चेंजेज है नहीं इसमें। वहीं पे X7 pro की मैं बात कर लूँ तो X7 pro में जो update आई है उसकी वर्जन एफ ज़ीरो नाइन होगी और यहाँ पर जो है अप्रैल के ही सिक्योरिटी पैच आई है और कभी-कभी जो है ब्लैक स्क्रीन की इशू आ रही थी उसको फिक्स किया है, परफॉर्मेंस को इम्प्रूव किया है, एनएफसी को यहाँ पर फिक्स किया है, पहले से जो है और भी बेहतर आपको एनएफसी सपोर्ट जो है बहुत जल्दी से काम करेगा और साथ साथ वाईफाई कनेक्शन को भी और भी स्टेबल किया गया है। वहीं पे GT Neo 3 की बात कर लूँ तो GT Neo 3 में जो update आई है ए जीरो सिक्स है और यहाँ पर चेंजेस बहुत बड़े हैं। पहले तो परफॉर्मेंस इंप्रूव किया है, फिर पावर कंजम्पशन को यहाँ पर रिड्यूस किया है, बैटरी बैकअप पहले से बेहतर मिलेगी आपको। कभी-कभी जो है क्रैशिंग इशू आ रही थी, स्क्रीन फ्लिकरिंग इशू आ रही थी, इसको भी यहाँ पर फिक्स किया है। नेटवर्क के कैपेबिलिटी को यहाँ पर और भी इम्प्रूव किया गया है, मतलब पहले से जो है बेहतर नेटवर्क कनेक्शन आपको देखने को मिलेगी। फ्रंट कैमरा और रियर कैमरा दोनों ही कैमरा के इमेज क्वालिटी और वीडियो क्वालिटी को यहाँ पर इम्प्रूव किया गया है। कभी-कभी रेडिश फोटो आ रही थी, कभी-कभी किसी खास सिचुएशन में, तो वहाँ पर इसको फिक्स किया है। और कलर शिफ्ट जब यहाँ पर हो रही थी वाइड एंगल कैमरा के थ्रू कभी-कभी, तो इसको भी यहाँ पर फिक्स कर दिया गया है। तो GT Neo 3 अभी नया डिवाइस है तो इसमें ज़्यादातर जो है बग्स होंगे ही, तो इसलिए इसको फिक्स कर दिया है। और यहाँ पर मैं बात कर लेता हूँ अगले डिवाइस Realme C twenty five S की, तो सी ट्वेंटी फाइव एस के लिए जो update आई है android 11 बेस्ड वो ए ट्वेंटी होगी। मई और अप्रैल दोनों महीने के सिक्योरिटी पैच दिए गए हैं, बाकी इसमें कोई बग्स फिक्स किया नहीं गया है। आखिरी डिवाइस की अगर मैं बात कर लेता हूँ realme gt master edition की, तो मास्टर एडिशन में ए थर्टीन update आई है अप्रैल के सिक्योरिटी पैच के साथ। यहाँ पर भी कुछ खास चेंजेस है नहीं। तो इतने डिवाइस में आ चुकी है अप्रैल के update. आप कौन से फ़ोन के यूज़र हैं और आपको अगर update मिला है तो परफॉर्मेंस कैसी है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी नई वीडियो में, दीजिए इजाज़त, thank you.